दोस्तो वापस से आ गए हैं हम लोग एक और हॉरर गेम प्ले ले करके जिसका नाम है इविल डॉल तो दोस्तो वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा गुपता जी ये कौन सी जगा है चारो तरफ खूनी खून है मिसरा जी हम दोनों इविल डॉल के घर में हैं हमें यहां से निकलना होगा यहां क्या है यह एक मेटल की है यह हमें नहीं चाहिए गुपता जी ये इविल डॉल कौन है सब पता चल जाएगा मिसरा जी चलो आगे जाते हैं गुपता जी इस ड्रॉवर में देख लेते हैं यहां तो कुछ भी नहीं है मिसरा जी हमें यहां बहुत सारा समान इखटा करना है आओ देखते हैं इधर कुछ मिल जाए ये कैसी आवाज थी गुपता जी पता नहीं मिसरा जी यहां तो कुछ भी नहीं मिल रहा है मिसरा जी चलो नीचे चलते हैं पर सावधान रना इविल डॉल कहीं से भी आ सकता है यहां एक लीवर है यह हमारे बाद में काम आएगा चलो इधर देख लेते हैं यहां क्या क्या है गुपता जी यहाँ एक बाउल है चलो मिस्रा जी सबसे पहले इसमें पानी भड़ लो हमें पता है इसका क्या करना है इस बाउल को हमें नीचे ले जाना है चलो इसके अंदर से जाते हैं वो देखो इविल डॉल गया आगे इसे अभी यहीं रख देते हैं चलो वापस से कीचन की और, हमें एक और समान वहाँ दिखा था गुपता जी ये है क्या वो समान? हाँ मिस्रा जी, इसे हमें उपर ले जाना है गुपता जी इस समान का यूज क्या करेंगे? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है अरे मिस्रा जी सब समझ जाओगे आओ मेरे पीछे गुपता जी यहाँ एक कपरा का टुकरा है ये भी काम आएगा मिस्रा जी चलो सबसे पहले इसे हमें इस टॉयलेट में रखना है गुपता जी इसे टॉयलेट में क्यों रखे हैं? अरे मिस्रा जी हमें एक ट्यूब बनाना है अभी तुम्हें समझ नहीं आएगा मिस्रा जी बस तुम देखते जाओ चलो वो कपरा कहां था ये रहा चलो इसे हमें कीचन की ओर ले जाना है गुपता जी इविल लॉल तो वहीं पर है अब हम दोनों कैसे जाएंगे वो चला गया मिस्रा जी चलो अब जा सकते हैं अभी इस कपरे को यहां रख देते हैं मिस्रा जी इसका काम आएगा गुपता जी यहां एक मीम की है वा मिस्रा जी मीम की मिल गया है हमें आव बताता हूँ इसका क्या काम आएगा हम इस की की मदद से एविल डॉल को मज़ा चका सकते है ये रहा इसका दरवाजा ओ नो मिस्रा जी हमें लीवर की ज़रुत परेगी गुपता जी ये क्या है अरे ये तो वो केमिकल है ये हमारे काम आएगी मिस्रा जी चलो इस केमिकल को हमें बर्गर में मिलाना है उससे क्या होगा गुपता जी अरे मिस्रा जी उस बर्गर में मिला के इस प्लेट में रख देंगे यहां इविल डॉल यहां खाने आएगा उसे लेकिन उससे पहले चलो हमें मीम वेपन चालू करना है मिस्रा जी हमें लीवर खोजना होगा गुपता जी मिल गया मुझे लीवर ये रहा बहुत बरिया मिस्रा जी आव जल्दी से इस लीवर को इधर ही लगाना था सायद कहां गया वो जगा ये रहा ये मिस्रा जी अब हमें मिल गया है मीम वैपन गुपता जी इस वेपन की मदद से एविल डॉल को मारेंगे क्या हा मिसरा जी यही समझ लो देखना कितना मज़ा आएगा इस वेपन को चलाते ही एविल डॉल डांस करने लगेगा देखना गुपता जी यह रहा एविल डॉल इसे मार ये हाँ मिस्रा जी रुको मार रहे हैं गुपता जी आपने इविल लॉल को तो मारा ही नहीं उसने हमें मार दिया अरे मिस्रा जी मैंने वो वैपन चलाया था पर पता नहीं क्यों रॉकेट निकला ही नहीं उससे रुको मिस्रा जी फिर से चलाते हैं वो रॉकेट ये इविल लॉल तो अभी भी यहीं है चलो इधर आओ मिस्रा जी इधर से वैपन उठा लेंगे मिस्रा जी ये रहा हमारा वैपन आने दो इस वर छोड़ेंगे नहीं हम उसे अबे इविल लॉल इधर आ गुपता जी ये क्या हुआ इविल डॉल तो दांस कर रहा है हाँ मिस्रा जी चलो फटाफट से काम कर लेते हैं हमें लक्री लेना था इस इविल डॉल को डांस करने दो हमें अब अपना काम करना है इस लक्री में हमें कपरा बांदना है मिस्रा जी ये रहा वो कपरा अभी इसे यहीं रखना है तब तक ये बर्गर वाला काम कर लेते हैं इसमें हमें केमिकल मिलाना है और इस प्लेट में यहां रख देना है गुप्ता जी इसका क्या फाइदा होगा अरे मिस्रा जी ये खाना तो इविल डॉल के लिए है क्योंकि हमें उसका टटी चाहिए क्या गुप्ता जी टटी हाँ मिस्रा जी उसकी मदद से हम लोग एक पाइप बनाएंगे चलो आओ जब तक इविल डॉल डांस कर रहा है तब तक कुछ खोज लेते हैं गुप्ता जी वहाँ एक बोतल है हाँ मिस्रा जी अरे ये तो ओयल है उस कपड़े को जलाने के काम में आएगा ये जब तक इविल डॉल डांस कर रहा है तब तक हम लोग काम कर लेंगे मिस्रा जी आओ इस लकरी में हमें तेल डालना है ये हो गया अब हमें यहां से जला लेना है इसे भी हमें नीचे ले जाना है मिस्रा जी गुपता जी इन सब समान करेंगे क्या अरे मिस्रा जी सब तुम्हें पता चल जाएगा जब नीचे वाला दरवाजा खुलेगा न तब देखना गुपता जी लॉंचर का पावर खतम हो गिया है इविल डॉल इधर ही आ रहा है अरे दरो नहीं मिस्रा जी हमें यहाँ छिप जाएगे अभी देखना इविल डॉल यहाँ खाने आएगा क्योंकि बर्गर प्लेट में रखा हुआ है उसको खाते ही इसकी टट्टी निकलाएगी क्या गुपता जी मुझे तो हसी आ रही है हाँ गुपता जी यह तो खाने के लिए बैठ गिया है खा भी लिया कर भी दिया गुपता जी इधर क्यों जा रहे हैं हम लोग अरे मिस्रा जी हमें टट्टी उठाना है न क्या मतलब गुपता जी अरे मिस्रा जी उस टट्टी की मदद से हमें पाइप बनाना है न मैंने पहले ही बोला है तो गुपता जी आप उठा रहे हैं न वो टट्टी नहीं मिस्रा जी ऐसा किसने बोला ये काम तुम्हें करना है ये लो लकरी इस लकरी की मदद से तुम्हें उठाना है उसे नहीं गुपता जी ये काम मुझे नहीं करना है करना तो परेगा मिस्रा जी अगर नहीं करेंगे तो ये गेम पास कैसे होगा चलो आओ यहाँ एविल डॉल नहीं है यह रहा टट्टी इसे उठाओ जी वाँ गुपता जी किसना बद्भू आ रही है इस टट्टी से बस थोरी देर और मिस्रा जी हमें इस टट्टी को इस टॉलेट में रखना है इसे यहाँ रख दो अब फलस चालू कर दो यह लो हमारा पाइक बन गिया तो गुपता जी इस ट्यूब का करना क्या है अरे मिस्रा जी इस ट्यूब का काम फ्यूज बॉक्स में आएगा गुपता जी इस ट्यूब काहा गया इधर ही गिरा था चलो गुपता जी हमें इविल डॉल से बच के रहना होगा हाँ मिस्रा जी बच के भी रहना होगा और काम भी पूरा करना होगा अभी तक कुछ काम नहीं हुआ है हमारा चलो आओ मिस्रा जी सबसे पहले फ्यूज बॉक्स को सही करते हैं इस पाइप को यहां लगाना है यह हमारा दर्वाजा खुल गया हमें यहीं सारा समान लाना है गुप्ता जी यहां क्या है पता नहीं मिस्रा जी चलो देखते हैं यहां भी कुछ है क्या यहां तो कुछ भी नहीं है गुप्ता जी फाल्तू का टाइम वेश्ट हो गया हा मिस्रा जी चलो अब यहां से हमें एक मसरूम लेना है यह रहा इसे भी हमें नीचे ले जाना है मिस्रा जी गुप्ता जी इस मसरूम का क्या करेंगे अरे मिस्रा जी इस मसरूम की मदद से हमें स्पेसल केमिकल बनाना है चलो सारा समान नीचे ले आते हैं यह पानी भी नीचे ले जाना है हमें उस स्पेसल केमिकल को बनाने के लिए पानी की ज़रूत पड़ेगी मिस्रा जी इस पानी को यहां रखना है ये देखो इसके अंदर ले जाएंगे सारा समान गुपता जी अब तो वो सिर्प आग बचा है हाँ मिस्रा जी उसे भी हमें नीचे लाना है इस आग की मदद से हमें सारे मौंबत्ती जलाने होंगे चलो मैं बताता हूं मिस्रा जी गुपता जी कहीं evil doll इधर ना आजाए नहीं आएगा मिस्रा जी चलो सारे candles जला लो ये हो गया गुपता जी अब हमें क्या करना है मिस्रा जी इस पानी को हमें इसके अंदर रखना है अब क्या करना है गुपता जी मिस्रा जी अब हमें एक bone चाहिए इधर कहीं ही होना चाहिए वो बोन ये रहा इसे हमें उस पानी में मिला देना है ये हो गया गुपता जी अब हमें क्या करना है अब मिस्रा जी हमें वो मस्रूम लाना है वो मस्रूम कहां रखा था गुपता जी मैंने बाहर देखा था ये रहा हाँ अब इस मसरूम को हमें उस पानी में डाल देना है तब हमारा स्पेसल केमिकल बन जाएगा ये बन गया अब हमें इसका दरवाजा खोलना है मिस्रा जी इसका चावी खोजना होगा हमें चलिए गुपता जी देखते हैं इसका चावी कहा होगा इविल डॉल देख लिया है गुपता जी अरे घबराओ नहीं मिस्रा जी चलो यहाँ देखते हैं इधर कहीं होना चाईए वो चावी अब ये चावी भी खोजना परेगा गुपता जी पता नहीं कहां होगा वो चावी चावी खोजने से पहले मिस्रा जी इविल डॉल को सबक सिखाते हैं चलो, मीम लॉंचर में रॉकेट भरते हैं पहले गुपता जी ये तो वही रॉकेट है ना डांस करने वाला हाँ मिस्रा जी, ये वही रॉकेट है चलो फिर से इविल डॉल को मजा चकाते हैं मिसरा जी कहां है इविल डॉल आजा ये रहा गुपता जी से मारिये जल्दी मारिये अब इसे डांस करने तो मिसरा जी हमारे पास 90 सेकेंड है तब तक हमें चावी खोजना है गुपता जी ये है क्या वो चावी हाँ मिस्रा जी ये तो उसी कचा भी है बहुत बरिया मिस्रा जी चलो हमारा काम असान हो गया फटाफट से वो दर्वाजा खोल लेते हैं मिस्रा जी ये हो गया गुपता जी इसके अंदर तो नहीं जा पा रहे हैं अरे मिस्रा जी इसके अंदर जाने के लिए हमें वो केमिकल पीना होगा उस केमिकल में इन्विजिवल होने की तागत है लेकिन उससे पहले कोड भी खोजना है हमें मिस्रा जी वो कोड तो चेश्ट की में होगा हमें चेश्ट की चाहिए मैंने चेश्ट की को यहां देखा था मिस्रा जी सबसे पहले ये मिल गया आओ चेश्ट की खोलते हैं और उस कोड को ले जाएंगे नीचे गुपता जी ये रहा चेश्ट की ये रहा वो पासवर्ड चलो मिस्रा जी अब हमें नीचे जाना है सारा काम तो लगबग हो गया है इसे यहां रख दो मिस्रा जी चलो तब तक हमें केमिकल पीना है यहां एक खाली बोतल होगा मिस्रा जी ये रहा इसके अंदर हमें इसमें वो केमिकल भरना है और पी जाना है ये केमिकल इस chemical की मदद से हम invisible हो जाएंगे चलो मिश्रा जी इसे पी लेते हैं अब हम लोग invisible हो गए हैं देखो अंदर आ गए हम लोग ये रहा वो password इस password को हमें यहां इंटर करना है ओ नो मिश्रा जी बैटरी तो भूली गए हमें इसमें बैटरी लगाना होगा गुप्ता जी मैंने बैटरी देखा था टीवी के बगल में था वो बैटरी समल के जाना गुप्ता जी कहीं evil doll आना जाए अरे मिश्रा जी ड़रो नहीं अब हम लोग invisible हैं ये रहा बैटरी evil doll हमें कुछ नहीं करेगा उसे तो हम दोनों नजर ही नहीं आएंगे ये देखो हमें नहीं देख पा रहा है चलो इस बैटरी को लगा देते हैं और वो password इंटर कर देते हैं ये हो गया गुप्ता जी यहां से एक चावी मिला है यही तो लेना था ना हा मिश्रा जी यही है main door की इसकी मदद से ही हम दोनों यहां से निकल जाएंगे ये गुप्ता जी फाइनली हम दोनों ने इस गेम को complete कर लिया है ये रहा वो main door की अब तो इवी डॉल भी कुछ नहीं कर पाएगा चलिए यहां से निकलते हैं तो दोस्तो आपको ये gameplay कैसा लगा हमें comment में लिखके जरूर बताईएगा हम फिर मिलेंगे एक नए हॉरर गेम प्ले के साथ